Welcome दोस्तों, ये है infinix zero 40 और ये है moto edge 50 pro। और इनमें अगर आप प्राइस डिफरेंस देखेंगे तो लगभग चार से साढ़े चार हज़ार का प्राइस डिफरेंस हमें इसमें देखने को मिलता है। लेकिन फिर भी बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन है कि इन दोनों में से हमें कौन सा स्मार्टफोन लेना चाहिए। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम फुल डिटेल बात करेंगे कि इन दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोनों ही स्मार्टफोन के डिस्प्ले पार्ट से। तो infinix zero 40 जो स्मार्टफोन है, इसमें आपको 6.78 इंचेस की full H D plus 3D curved AMOLED display देखने को मिलती है। 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 1300 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिलता है, कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है एंड इन फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ देखने को मिलती है और गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। वहीं moto edge 50 pro की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 6.7 इंचेस की 1.5 के पी ओलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, 2000 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिलती है, H D R ten plus का सपोर्ट देखने को मिलता है, इन फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ देखने को मिलती है एंड कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो यहाँ पर डिस्प्ले स्पेक्स लगभग हमें सेम ही देखने को मिलते हैं। यहाँ पर infinix zero 40 में आपको 3D curved AMOLED display देखने को मिलती है, वहीं जो moto edge 50 pro में आपको हाई ब्राइटनेस वाली P OLED curve display देखने को मिलती है। तो यहाँ पर डिस्प्ले स्पेक्स लगभग हमें सेम ही देखने को मिलते हैं, तो आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के परफॉर्मेंस पार्ट की बात करें तो infinix zero 40 में आपको MediaTek Dimensity 8200 ultimate chipset देखने को मिलता है, जो कि फोर एन एम बेस एक five G and flagship and power efficient chipset हमें देखने को मिलता है, जिसका अंतुतु स्कोर आपको साढ़े नौ लाख से भी ज़्यादा का हमें देखने को मिलता है, जो कि एक काफ़ी बेस्ट एंड पावरफुल चिपसेट देखने को मिलता है। इसमें आपको twelve G B RAM, two fifty six G B storage और twelve G B RAM, five twelve G B storage वाले दो वेरियंट देखने को मिलते हैं। एंड इसमें आपको L P D D R five X RAM and U F S three point one storage आपको इसमें देखने को मिलती है। वहीं moto edge 50 pro की अगर हम बात करें तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन सेवन जनरेशन चिपसेट देखने को मिलता है, जो कि फोर एन एम बेस एक five five G and powerful chipset देखने को मिलता है। और इसमें आपको eight G B RAM, two fifty six G B storage and twelve G B RAM, two fifty six G B storage वाले वेरिएंट देखने को मिलते हैं। और इसका जो अंतुतु स्कोर है वो आपको साढ़े आठ लाख से भी ज़्यादा का लगभग हमें देखने को मिलता है। और इसमें आपको L P D D R four X RAM and U F S two point two storage देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो परफॉर्मेंस पार्ट में infinix zero forty five G winner बन जाता है, क्योंकि इसमें जो MediaTek Dimensity eighty two hundred ultimate जो चिपसेट देखने को मिलता है ये काफ़ी पावरफुल गेमिंग चिपसेट और आ, इसमें एनर्जी एफिशिएंट वगैरह हर मामले में काफ़ी तगड़ा चिपसेट है। वहीं जो moto edge 50 pro में जो स्नैपड्रैगन सेवन जनरेशन थ्री जो चिपसेट देखने को मिलता है ये भी अच्छा चिपसेट है, लेकिन जो इसका जो अंतुतु स्कोर है वो लगभग आपको साढ़े आठ लाख के लगभग ही देखने को मिलता है। वहीं अगर आप देखेंगे जो infinix zero 40 में जो चिपसेट है डायमेंसिटी 8200 अल्टीमेट, इसका अंतुतु स्कोर आपको साढ़े नौ लाख से भी ज़्यादा का देखने को मिलता है। और अगर हर मामले में आप देखेंगे, क्योंकि RAM storage variant, RAM storage type, हर मामले में यहाँ पर परफॉर्मेंस पार्ट में infinix zero 40 विनर बन जाता है। तो अगर आप एक तगड़ा gaming powerful and energy efficient chipset के साथ पावरफुल स्मार्टफोन चाहते हैं तो आप infinix zero 40 की तरफ जा सकते हैं। और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के कैमरा पार्ट की बात करें तो infinix zero 40 5G जो स्मार्टफोन है इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें कि 108 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। वहीं moto edge 50 pro में आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड 10 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कैमरा पार्ट में अगर आप देखेंगे और सेल्फी की अगर हम बात करें तो दोनों में ही आपको 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो लगभग कैमरा डिपार्टमेंट यहाँ पर हमें सेम ही देखने को मिलता है। यहाँ पर कैमरा नंबर्स हमें infinix zero 40 में क्योंकि 108 मेगापिक्सल का रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, वहीं जो कैमरे का जो सेंसर है वो सोनी का सेंसर आपको moto edge 50 pro में देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप कैमरा डिपार्टमेंट देखेंगे तो लगभग आपको सेम ही देखने को मिलता है, आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम इन स्मार्टफोन्स के बैटरी बैकअप की बात करें तो infinix zero 40 5G जो स्मार्टफोन है इसमें आपको 5000 एम एच की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिलती है और साथ ही 45 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है एंड 25 वोल्ट का वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। वहीं moto edge 50 pro की अगर हम बात करें तो इसमें आपको 4500 एम एच की एक पावरफुल बैटरी देखने को मिलती है और साथ ही सेम वेरिएंट में आपको 125 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है एंड 50 वोल्ट का वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर बैटरी डिपार्टमेंट लगभग हमें सिमिलर ही आप समझ सकते हैं कि भाई इसमें जो बैटरी बैकअप ज़्यादा है तो वही चार्जिंग स्पीड तगड़ी है। इसमें बैटरी बैकअप लगभग बैटरी जो है 4500 एम एच की बैटरी है, वहीं जो चार्जिंग स्पीड है वो ज़्यादा है, जैसे कि 125 वोल्ट का फास्ट चार्जर है, 50 वोल्ट का वायरलेस चार्जिंग है। तो आप किसी को भी कंसिडर कर सकते हैं, बैटरी बैकअप लगभग आपको सिमिलर ही देखने को मिलेगा। और लास्ट में हम इन स्मार्टफोन्स के कुछ एक्स्ट्रा डिटेल की बात करें तो दोनों में ही आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं, दोनों ही आपको इन फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ देखने को मिलते हैं, दोनों में ही आपको कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है। infinix zero 40 में आपको I P fifty four की रेटिंग देखने को मिलती है, moto edge 50 pro में आपको I P sixty eight की रेटिंग देखने को मिलती है। बाकी दोनों ही आपको Android 14 out of the box देखने को मिलता है, दोनों में ही आपको फेस अनलॉक फीचर लगभग आपको सारी एक्स्ट्रा डिटेल लगभग सेम ही देखने को मिलती है। तो यहाँ पर लास्ट में अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो लगभग जो स्पेक्स है वो दोनों ही स्मार्टफोन में लगभग हमें सेम ही देखने को मिलते हैं। बस ये मेन डिफरेंस ये है कि अगर आपको एक पावरफुल गेमिंग और एनर्जी एफिशिएंट एंड तगड़ा पावरफुल स्मार्टफोन चाहिए तो आप infinix zero 40 5G की तरफ जा सकते हैं। और अगर आपको एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए जिसमें डिस्प्ले भी धमाकेदार हो, परफॉर्मेंस भी तगड़ा हो, कैमरा भी तगड़ा हो, बैटरी, अदर स्पेक्स सब कुछ तगड़े है, ऑलराउंडर स्मार्टफोन चाहिए तो आप moto edge 50 pro की तरफ जा सकते हैं।